Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस ज़रूर कर लीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। तो आज के वीडियो में बात करने वाली हूं धनतेरस के बारे में। जी हाँ, धनतेरस में कब है और धनतेरस में ऐसा कौन से सात सामान लाएं जिससे होगा तगड़ा लाभ। जी हाँ, आप लोगों को बहुत सारा लाभ होगा। तो आइए सबसे पहले आप लोगों को dhanteras 2022। धनतेरस का त्यौहार कार्तिक माह में दीपावली से दो दिन पहले मनाया जाता है। इस बार धनतेरस 23 अक्टूबर त्रयोदशी रविवार को मनाई जाएगी। इस दिन सभी अपने घर में सोना, चांदी और बर्तन खरीदते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं ऐसी कुछ चीज़ों के बारे में जिन्हें खरीद कर घर लाने पर होगा बहुत लाभ। धनतेरस 2022 धनतेरस पर घर लेकर आए ये सात चीज़ें, आपको होगा तगड़ा लाभ। तो आइए जानते हैं वो कौन सी सात चीज़ है जिसको धनतेरस पे खरीदने से होता है बहुत लाभ। जी हाँ, सबसे पहले शुरुआत करती हूँ पीली धातु। जी हाँ, धनतेरस पर सोना खरीदना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन हर आदमी सोना खरीदने में सक्षम नहीं होता है। ऐसी स्थिति में पीतल को खरीद सकते हैं। पीतल के बर्तन भी शुभ माने जाते हैं। सोना और पीतल दोनों पीले और सुनहरे होते हैं। दूसरा है सिक्का। धनतेरस पर चांदी का सिक्का खरीदना शुभ माना जाता है और आप जब भी बाजार से सिक्का खरीदें तो देख ले उसमें माँ लक्ष्मी और गणेश अंकित होने चाहिए। ऐसे सिक्के को घर में रखना शुभ माना जाता है। तीसरा है झाड़ू। झाड़ू को माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना शुभ माना जाता है। ऐसा करने से दरिद्रता दूर होती है, घर में सुख समृद्धि आती है। चौथा है अक्षत। धनतेरस के पर्व पर अक्षय यानी कि चावल खरीदना भी शुभ माना जाता है। इससे घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है, आर्थिक संकट नहीं आता है। पांचवा है गोमेद चक्र। धनतेरस पर गोमेद चक्र की पूजा लाभकारी मानी जाती है। ग्यारह गोमेद चक्र खरीद कर दिवाली के दिन इनकी पूजा करना चाहिए। एक पीले वस्त्र में बांधकर इन्हें तिजोरी में रख देना चाहिए। ऐसा करने से घर में कभी आर्थिक संकट नहीं रहता है। अगर आप गोमेद चक्र नहीं जानते हैं तो जी हाँ, इसको छोटी कौड़ी भी बोलते हैं, तो आप छोटी कौड़ी ला के रख सकती हैं।
छठा है श्री यंत्र। माँ लक्ष्मी को श्री यंत्र बहुत प्रिय होता है। धनतेरस के दिन श्री यंत्र की पूजा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। अब आइए तो आइए बताते हैं सबसे लास्ट, जी हाँ सातवां वो कौन सी चीज़ है जिसे धनतेरस पे लाने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। तो सातवां जो है वो है धनिया के बीज। माँ लक्ष्मी को धनिया के बीज प्रिय होता है। धनतेरस पर बीज खरीद कर इसे दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी को अर्पित करना चाहिए। इनके कुछ बीजों को घर के बगीचे में बो दें, इससे घर में खुशहाली और समृद्धि आती रहती है। तो कैसा लगा ये जानकारी जो कि मैं आप लोगों को बताई, आप लोगों के साथ शेयर की कि ये सात चीज़ अगर घर पे लाते हैं तो बहुत ज़्यादा ही लाभ होता है। तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.